दोस्तों आप कौन सा ब्रेंट का फेस्वास यूज करते हो लोटस लेक में क्लीन एंड क्लियर या पॉंस यह सारे प्रोड़क्ट ही केमिकल से भरपूर है और हमारे स्किन को बहुत ही जादा डेमेज करता है कुछ दिन में हमारे फेस से गलो चला जाता है और अगर आप हिमा लिस्ट चेक कर लेना आपका गलत फैमी दूर हो जाएगा इसलिए दोस्तों मैं आप लोगों के साथ होम मेट जेंटल फेस्वास बनाने का तरीका सेयर करूंगी और मैं खुद फेस्वास यूज करती हूं डेली दीन में तीन बार और इस फेस्वास में मैंने जो भी पाउ जिसकी रोटी बनती है दोस्तों ए हमारे इसकिन से टैन को रिमूप करता है और हमारे इसकिन टेक्स्चर को इंप्रूब करता है इसके बाद ले लेना है बेसन बेसन हमारे इसकिन को लाइटन करता है और जिन लोगों का इसकिन बहुत ही ओली है उनके लिए बहुत जादा ऑफसे बहुत एमंट में विटमीन А 그래도 स्कीन ग्लोइंग होता है इसके बाद दोतों एूज किया है ओरेंज फील पाउडर दोस्तों से हमारा पेस में जो बी मार्क्स अप्ष को आधे हो जाएगा और हमारी इसकिन एजिंग भी बहुत ज्यादा स्लो हो जाएगी इसके बाद दोस्तों सारे पॉडर को टू टी इस्पून एमांट में ले लेना है एक छोटे से जाड में सिर्फ औरेंजपील पॉडर एक टी स्पून लिया है विकोस मेरा इसकिन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है अगर आपके इसकिन सेंसिटिव नहीं है तो आप इसे भी 2 टी स्पून ले सकते है इसके बाद दोस्तों अच्छे-ज़े मिक्स कर लेना है सब पावडर को तो रेडी हो चुका है हमारा फेश वास इसको यूज करने का तरीका है थोड़ा सा पावडर को लेके घोल लेना है और प्येस में एक मिनित तक मसाज करना है और सिंपली धो लेना है दोस्तो इस पाउडर में दही या मलाई मिक्स करके इसे फेस पिक की तरह भी यूज़ कर सकते हैं तो दोस्तो केमिकल से भरपूर फेस वस हटाईए और वासिमा यानि के मेरा बनाया हुआ फेस वस को अपनाईए तो दोस्तो आज का वीडियो एही तक वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना और साथ ही में सब्सक्राइब